जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और KV GuruJi यूट्यूब चैनल के ऊपर आप सभी का यहां पर स्वागत है। तो आज के कैंपेन के लिए आप सभी लोग यहां पर बधाई के पात्र हैं, क्योंकि आज आप सभी लोगों ने ट्विटर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी है। अगर हम लोग सुबह 11 बजे तक की ही बात करें तो हम लोगों ने इन दोनों हैशटैग के साथ में 5 मिलियन से ज़्यादा ट्वीट को कर दिया था। और अगर आपने ट्विटर के ट्रेंडिंग वाले पेज को देखा होगा तो उसमें जो हमारे 30 हैशटैग ट्रेंड कर रहे थे उसमें से 19 हैशटैग ऐसे थे जो कि डायरेक्टली किसी ना किसी एग्जाम से जुड़े हुए थे, यानी कि डिफरेंट टाइप के जो हमारे यहाँ पर एग्जाम होते हैं उन सभी से जुड़े हुए सारे छात्र यहाँ पर शामिल हुए थे। और इस प्रकार से हम लोगों ने 11 बजे तक ही 5 मिलियन से ज़्यादा ट्वीट को कर दिया था। लेकिन उसके बाद में ट्विटर अपनी बदमाशी शुरू कर देता है और उसके द्वारा बहुत सारे जो ट्वीट और रीट्वीट होते हैं उनको कॉन्टिन्यूसली डिलीट कर दिया जाता है। तो इससे ऑफिशियली जो हम लोगों ने टारगेट रखा था कि हम 10 मिलियन ट्वीट करेंगे, उसके आंकड़े को हम लोग प्राप्त नहीं कर पाते हैं। लेकिन यहाँ पर आज जो भी हमारे देश में स्टूडेंट हैं उनके बीच में एक यूनिटी देखने को जरूर मिली है और इसके लिए आप सभी लोग यहाँ पर बधाई के पात्र हैं। दुखद बात यहाँ पर यह रही कि सरकार के द्वारा या फिर जो संबंधित अथॉरिटी है उसके द्वारा किसी भी प्रकार का कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है, तो ये हमारे लिए दुखद बात रही है। तो आगे भी इसी प्रकार से हम लोगों का जो कैंपेन है वह चलता रहेगा। तो आज के इस वीडियो में हम अभी जो हमारे यहाँ पर नए स्टेडियम का अनावरण किया गया है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। तो आपने एक स्टेडियम का नाम सुना होगा जिसे हम लोग motera stadium के नाम से जानते थे। तो ये स्टेडियम कहाँ पर था? तो गुजरात के अहमदाबाद में यह एक स्टेडियम था। तो इसे रिनोवेट किया जाता है और उसके बाद में पिछले साल इसका नाम कर दिया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम। क्या होता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम इसका नाम कर दिया जाता है। लेकिन अभी कल क्या होता है कि हमारे देश के जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं उन्होंने इस स्टेडियम का नाम अपने नाम पर करवा लिया है। यानी कि अब ये जो स्टेडियम जिसका नाम sardar patel stadium हुआ करता था उसका नया नाम Narendra Modi Stadium कर दिया गया। तो यह वैसे भी एक कंट्रोवर्सी का विषय है कि हमारे एक महापुरुष के नाम पर रखे गए स्टेडियम का नाम एक सिटिंग पीएम के नाम पर कर दिया गया। तो जिस प्रकार से आपने देखा होगा कि जवाहरलाल नेहरू साहब और इंदिरा गांधी जी ने अपने आप को भारत रत्न दे दिया था, उसी प्रकार से पीएम नरेंद्र मोदी ने अपने नाम पर एक स्टेडियम का नाम यहाँ पर रखवा दिया है। तो बात करें तो 24 फरवरी 2020 को हमारे देश के जो राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी, उनके द्वारा इस स्टेडियम का उद्घाटन किया गया। और यहाँ पर भारत और इंग्लैंड के बीच में तीसरे टेस्ट मैच की भी शुरुआत हो चुकी है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि डे नाइट एक टेस्ट है जो कि इसी Narendra Modi Stadium में कल ही के दिन शुरू हुआ है। अब Narendra Modi Stadium की अगर हम लोग बात करें तो यह दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बन गया है। अगर हम लोग दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम की बात करते हैं तो वहाँ पर हम लोग देखते हैं कि कितने लोग उस पार्टिकुलर स्टेडियम में बैठ सकते हैं। तो क्षमता की अगर हम लोग बात करें तो इस स्टेडियम की क्षमता है एक लाख दस हज़ार, यानी कि कुल मिलाकर के एक लाख दस हज़ार लोग यहाँ पर एक साथ में बैठ करके मैच को देख सकते हैं। इससे पहले सबसे बड़ा कौन था? तो इससे बड़ा, इससे पहले सबसे बड़ा स्टेडियम था मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड। कहाँ पर था? तो ये आपके था ऑस्ट्रेलिया में। तो क्रिकेट का ये सबसे बड़ा स्टेडियम था। लेकिन अब हमारे देश का जो नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम है वह दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बन गया है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। और अगर आपको याद हो तो पिछले साल 24 फरवरी के दिन ही इसी स्टेडियम में नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया था। किस कार्यक्रम का? नमस्ते ट्रंप। तो उस समय के जो यूएसए के राष्ट्रपति थे डोनाल्ड ट्रंप, वे भारत के दौरे पर आए थे और उनके सम्मान में नमस्ते ट्रंप नाम का जो कार्यक्रम है वह भी इसी स्टेडियम में आयोजित किया गया था। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ये जो आपकी स्क्रीन के सामने स्टेडियम है यही Narendra Modi Stadium है, यानी कि यही हमारा सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम था जिसका नाम अब बदल करके Narendra Modi Stadium कर दिया गया। अब एक यहाँ पर फनी चीज़ क्या हुई है? फनी चीज़ ये हुई है कि आप देखते होंगे कि मान लीजिए ये कोई क्रिकेट स्टेडियम है तो इस प्रकार से यहाँ पर पिच होती है, दोनों तरफ से यहाँ पर बल्लेबाजी होती है, दोनों तरफ से बल्लेबाजी होती है, यानी कि दोनों तरफ से यहाँ पर गेंदबाजी होती है। अब गेंदबाजी में भी यहाँ पर छोर रखे जाते हैं, यानी कि एक एंड रखे जाते हैं। और सबसे फनी बात यहाँ पर यह हुई कि यहाँ पर जो दोनों छोर हैं उनमें से एक छोर का नाम है रिलायंस एंड। क्या है? रिलायंस एंड एक छोर का नाम रखा गया है। और अगर हम लोग दूसरे छोर की बात करें तो इसका नाम रखा गया है अडानी पवेलियन एंड। ये कोई मजाक की बात नहीं है, सीरियसली आप ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर जो एक एंड है उसका नाम रखा गया है रिलायंस एंड और दूसरे का नाम यहाँ पर अडानी पवेलियन एंड रखा गया है। तो आप देख सकते हैं कि एक तरफ इतनी ज़्यादा सरकार की कंट्रोल इसको लेकर के आलोचना भी होती है कि वह जो हमारे देश में उद्योगपति हैं उनकी सरकार है, मुख्य रूप से अडानी और अंबानी से वह जुड़े हुए हैं। तो इसका एक उदाहरण सरकार ने यहाँ पर पेश कर दिया है गुजरात राज्य से कि स्टेडियम का नाम रख दिया गया Narendra Modi Stadium. यहाँ पर जो भी हमारे पवेलियन एंड्स थे उनमें से एक का नाम अडानी पवेलियन एंड रखा गया और एक का नाम रखा गया है रिलायंस एंड। तो ये भी आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि किनके नाम पर इनके एंड्स का नाम रखा गया है। अब बात करते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कौन सा है तो आपका उत्तर होगा Narendra Modi Stadium. अगर आपसे ये पूछा जाए कि ओवरऑल अगर हम लोग सभी कैटेगरी में बात करते हैं तो दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है, तो उस स्टेडियम का नाम है रुंगाद्रो फर्स्ट मई स्टेडियम। क्या नाम है? रुंगाद्रो फर्स्ट मई स्टेडियम। और उत्तर कोरिया की जो राजधानी है प्योंगयांग में, वहां पर आपको मिलेगा ये स्टेडियम। तो ये आप देख सकते हैं, ये है रुनगाड्रो फर्स्ट मई स्टेडियम। और ये कहाँ पर मिलेगा? तो ये है नॉर्थ कोरिया में। और अगर हम लोग इस स्टेडियम की बात करते हैं तो इसमें एक बार में डेढ़ लाख लोग बैठ सकते हैं। कितने लोग? डेढ़ लाख लोग यहाँ पर बैठ सकते हैं और 20.7 हेक्टेयर में ये हमारा विस्तृत है। तो एरिया आपसे नहीं पूछा जाएगा, क्षमता के अनुसार कौन सा स्टेडियम दुनिया में सबसे बड़ा या छोटा है उसको यहाँ पर कैटेगराइज किया जाता है। तो दुनिया में अगर हम लोग सबसे बड़े स्टेडियम की बात करते हैं तो वह आपके रूनगाद्रो फर्स्ट मई स्टेडियम है, जो कि आपको उत्तर कोरिया में मिलेगा। उसी प्रकार से अगर हम लोग दुनिया के दूसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम, स्टेडियम की बात करते हैं तो वह Narendra Modi Stadium है। यानी कि क्रिकेट स्टेडियम में अगर हम कहेंगे तो नरेंद्र मोदी पहले स्थान पर है, लेकिन अगर हम लोग ओवरऑल क्षमता के अनुसार दुनिया के सबसे बड़े स्टेडियम की बात करेंगे तो उसमें Narendra Modi Stadium आ जाएगा दूसरे स्थान पर। तो ये भी आपको याद रखना है। अच्छा, अभी आपने करंट अफेयर में ही पढ़ा होगा कि फरवरी 2020 में उड़ीसा के जो सीएम हैं नवीन पटनायक जी, उनके द्वारा उड़ीसा के सुंदरगढ़ जिले में राउरकेला नाम का जो स्थान है वहां पर भारत के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम की आधारशिला रखी गई है। क्या नाम है इसका? तो इसका नाम है बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम। क्या नाम है? भगवान बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम। और कहां पर यह बन रहा है? तो ध्यान रखेंगे राउरकेला में यह बन रहा है। और हम लोगों ने करंट अफेयर में यह भी पढ़ा था कि 2023 का जो हॉकी विश्व कप होगा उसका आयोजन उड़ीसा के दो शहरों में किया जाएगा। तो एक तो शहर होगा भुवनेश्वर और दूसरा यहाँ पर शहर होगा राउरकेला। तो यहाँ पर जो ये स्टेडियम बनेगा इसमें 2023 में विश्व कप का भी आयोजन किया जाएगा और ये हमारे देश का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम होगा। तो दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर सबसे बड़े स्टेडियम की बात की जाए हमारे देश की ओवरऑल तो वो आपका होगा Narendra Modi Stadium. अगर आपसे कहा जाए कि सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कौन सा है तो आप बताएंगे बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम, जो कि अभी निर्माणाधीन है। इसमें एक बार में कुल मिलाकर के बीस हजार लोग बैठ सकते हैं। तो ये पॉइंट भी आपको यहाँ पर याद रखना है। अब हम बात करते हैं अपने देश के कुछ अन्य बड़े स्टेडियम के बारे में। तो ध्यान रखेंगे Narendra Modi Stadium ये आपका ahmedabad में है। उसके बाद में है साल्ट लेक स्टेडियम जो कि कोलकाता में है, इसमें पचासी हज़ार लोग बैठ सकते हैं। और ये जो स्टेडियम है वह एथलेटिक्स और फुटबॉल के लिए है। किसके लिए है? एथलेटिक्स और फुटबॉल के लिए है साल्ट लेक स्टेडियम। उसी प्रकार से ई एम एस स्टेडियम की बात करें तो कोची गोड में ये आपको मिलेगा। फुटबॉल का यह स्टेडियम है और अस्सी हज़ार लोग इसमें बैठ सकते हैं। ईडन गार्डन स्टेडियम जो कि हमारे देश का बहुत ही प्रसिद्ध स्टेडियम है, ये क्रिकेट का स्टेडियम है, कोलकाता में ये भी आपको मिलेगा और यहाँ पर भी अस्सी हज़ार लोग एक बार में बैठ सकते हैं। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। चलिए आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है, नीचे कमेंट में आप ये बताइएगा कि हमारे देश में एक स्टेडियम है जिसका नाम है ग्रीन पार्क स्टेडियम, तो वह किस राज्य के किस शहर में स्थित है वह आपको नीचे कमेंट में बताना है। तो इस तरीके से हमारे इस वीडियो की यहाँ पर समाप्ति होती है। जाते जाते मैं आपको बता दूं कि अगर आप RRB NTPC, CBT two या फिर RRB ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए कई सारे FREE टेस्ट लेकर के आया है। तो इन सारे FREE टेस्ट की जो लिंक है वह आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और ये सारे फुल लेंथ टेस्ट होंगे, यानी कि आपकी तैयारी कैसी है उसको आप यहाँ पर बहुत ही अच्छे से टेस्ट कर सकते हैं। और NTPC का जो अभी पेपर हो रहा है उसके प्रश्नों को भी यहाँ पर शामिल किया गया है, तो नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप इसमें इनरोल कर सकते हैं। अगर आपसे कोई कोड पूछा जाए तो सिंपली आपको एंटर करना है कोड KV10, उसके बाद में आप उस टेस्ट में इनरोल कर लेंगे। तो अगर जब भी यहाँ पर टेस्ट शुरू होगा तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप उस पार्टिकुलर टेस्ट को दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने CBT 2 या फिर ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी Unacademy के साथ में करना चाहते हैं तो इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर कई सारे कोर्स मिल जाएंगे। अगर मैं कोर्स की बात करूं तो मात्र तीन हज़ार रुपये में रेलवे एग्जाम के लिए आपको 12 महीने का कोर्स मिल जाएगा, यानी कि जो भी बेस्ट फैकल्टी हैं Unacademy के ऊपर उनके द्वारा आप CBT 2 exam या फिर रेलवे ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। और इसमें भी अगर आप कोड यूज करेंगे KV10 तो 10% का आपको तुरंत डिस्काउंट मिल जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि ये जो 10% का डिस्काउंट है वह जल्द ही समाप्त होने वाला है, तो इसीलिए अगर आप कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो अभी कोड का यूज करके आप यहां पर कोर्स को परचेज कर सकते हैं। तो वीडियो को समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।